DAV class eight social science chapter seven human resources, इस चैप्टर का सॉल्यूशन करेंगे हम आज। डियर स्टूडेंट, चैनल पर math, Hindi, science, social science, Sanskrit सभी सब्जेक्ट के वीडियोस आपको मिल जाएंगे। आप एक बार वीडियो के डिस्क्रिप्शन और प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करें। सॉल्यूशन से पहले आप सभी को ये एडवाइस है कि आप एक बार इसका, इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन वीडियो ज़रूर देख लें, चैप्टर को अच्छे से समझ लें, उसके बाद ही सॉल्यूशन करें ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो ए पार्ट है इसका, tick the correct option. Correct option को हमने टिक करना है। Which one of the following is not an area of sparse population. इनमें से कौन सा, मतलब स्पार्स पॉपुलेशन का मतलब है कि बहुत ही कम जहाँ पे पॉपुलेशन होती है, ऐसा एरिया नहीं है। द सहारा, ये एक डेजर्ट है। The equi-, equatorial forest, the polar region, the Ganga valley. तो सहारा ये डेजर्ट है, इक्विटोरियल, अ, इक्विटोरियल फॉरेस्ट और पोलर रीजन, इसमें बहुत ही कम पॉपुलेशन है, इन एरिया में बहुत ही कम पॉपुलेशन पाई जाती है। तो जो गंगा वैली है वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा पॉपुलेशन पाई जाती है, तो इसका आंसर यही होगा। सेकंड है, out of every hundred people in the world, हर सौ लोगों में से sixty people live in Asia, सौ में से, हर सौ में से साठ लोग एशिया में रहते हैं। Sixteen people live in Africa, सोलह लोग अफ्रीका में रहते हैं, टेन लोग यूरोप में रहते हैं और ट्वेंटी अमेरिकाज में रहते हैं। तो इसका आंसर होगा दुनिया में जितने भी लोग हैं उसके हर सौ लोगों में से सिक्सटी जो लोग हैं वो एशिया में रहते हैं। एशिया सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट भी है, आपको पता होगा। थर्ड है, which one of the following is false. इनमें से कौन सा फॉल्स है, जो गलत है वो बताना है। It took just about 111 year for the world population to rise from 1.5 billion to 7 billion. 1.5 billion से 7 बिलियन पॉपुलेशन होने में सिर्फ 111 साल लगे। The growth rate of population increases when the birth rate is more than the death rate. जो growth rate of population increases, जो पॉपुलेशन की ग्रोथ रेट बढ़ेगी जब बर्थ रेट ज़्यादा होगी और डेथ रेट कम होगी, तो ये भी बिल्कुल सही है। India is the seventh largest country in the world in term of area and rank second in term of population. India area के हिसाब से सेवन्थ नंबर पे आता है पूरी दुनिया में और पॉपुलेशन के हिसाब से सेकंड नंबर पे आता है, ये भी बिल्कुल सही है। पहली स्टेटमेंट भी सही है, दूसरी भी और तीसरी भी। अब हमने फॉल्स स्टेटमेंट देखनी थी तो ये फोर्थ ही होगी। The total population of USA is bigger than the combined population of India, Pakistan and Bangladesh. जो यूएसए की जो टोटल पॉपुलेशन है वो इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश तीनों की पॉपुलेशन मिलाकर उससे भी ज़्यादा है। तो ये बात बिल्कुल गलत है। तो यही हमने फॉल्स ढूंढना था, तो यही इसका आंसर होगा। फोर्थ है, which one of the following state has the highest density of population in India. इनमें से कौन सी स्टेट है इंडिया की जिसकी जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो सबसे ज़्यादा है? बिहार, वेस्ट बंगाल, केरला, उत्तर प्रदेश। तो इसका आंसर होगा बिहार। ठीक है, पहले कुछ साल पहले क्या थी? वेस्ट बंगाल थी, मगर अब क्या है? बिहार है जिसकी पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज़्यादा है। फिफ्थ है, which one of the following age group represent the productive population group of the population. इनमें से कौन सा ऐसा एज ग्रुप है जिसको क्या माना जाता है? Productive population group of the population माना जाता है, यानी कि ये लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, प्रोडक्ट कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं। तो कौन सा एज ग्रुप है? 15 to 59 year, above 59 year, below 15 year, 15 to 66 year. तो इसका आंसर होगा 15 टू 59 ईयर। ये जो उम्र की जो पॉपुलेशन होती है इसको प्रोडक्टिव पॉपुलेशन माना जाता है, प्रोडक्टिव पॉपुलेशन ग्रुप माना जाता है। अब बी पार्ट है इसका फिलिंग द ब्लैंक्स. ब्लैंक्स को हमने फिल करना है। फर्स्ट है India ranks dash in the population next to China in the world. India कौन से नंबर पे आता है पॉपुलेशन के हिसाब से? सेकंड नंबर पे आता है चाइना के बाद। फर्स्ट नंबर पे चाइना है। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन दुनिया में कौन से देश की है? चाइना की है। उसके बाद हमारी, हमारा नंबर आता है सेकंड है। ठीक है, अब इसका नंबर टू है number of children below 15 year and adult above 59 year is defined as. जो चिल्ड्रन है 15 साल से नीचे और 59 ईयर से ऊपर जो लोग हैं वो कौन सी पॉपुलेशन उनको कहेंगे? तो उनको बोलेंगे हम डिपेंडेंट। वो किसी ना किसी पे डिपेंड करते हैं, इसलिए उनको डिपेंडेंट बोलेंगे। 59 ईयर से जो ऊपर के लोग हैं और 15 ईयर से जो नीचे के लोग हैं वो तो बच्चे ही हो जाएँगे। ये क्या है? डिपेंड करते हैं, इनको डिपेंडेंट पॉपुलेशन बोलेंगे। थर्ड है the growth of population is affected by its dash dash and migration. जो ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन किस पे डिपेंड करती है? बर्थ रेट पे कि कितने, कितनों ने जन्म लिया, डेथ रेट पे कितने मर गए, और माइग्रेशन पे डिपेंड करती है कि एक जगह से दूसरी जगह पर कितने लोग आ गए या छोड़कर चले गए। फोर्थ है the important attribute of population composition are dash age structure and dash. जो पॉपुलेशन के एट्रीब्यूट्स हैं वो क्या हैं, उसमें हम कह सकते हैं भाई सेक्स रेशियो आ जाएगा, एज ग्रुप आ जाएगा, और तीसरी चीज़ क्या है, लिटरेसी रेट आ जाएगा। यहाँ लिख देता हूँ मैं ऊपर, literacy L I T E R, ठीक है, L I T E R A C Y, literacy rate. Fifth है, in India almost half of the population reside in five state of India, Uttar Pradesh dash dash and Madhya Pradesh. India में, इंडिया की जो पूरी पॉपुलेशन है उसका हाफ लगभग पाँच राज्यों में, पाँच स्टेट में हमारे पूरे देश की जनसंख्या का हाफ पार्ट रहता है। तो वो कौन कौन सी स्टेट है? उत्तर प्रदेश है, महाराष्ट्र है, यहाँ लिख देता हूँ ऊपर मैं, उत्तर प्रदेश के बाद महाराष्ट्र, महा, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, उसके बाद बिहार, बिहार के बाद वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल एंड मध्य प्रदेश। ये पांच ऐसी स्टेट हैं जिनमें हमारे देश की लगभग आधी जनसंख्या रहती है। अब सी पार्ट पे आ जाओ, ट्रू और फॉल्स हैं। The total population of the world has cross ten billion mark in the year 2011। 2011 में जो पॉपुलेशन है पूरे वर्ल्ड की वो टेन बि-, टेन बिलियन मार्क को क्रॉस कर गई है, तो ये आएगा फॉल्स। टेन नहीं आएगा यहाँ पे, सेवन बिलियन आएगा, ठीक है। The sex ratio of India in 2011 was 943, तो ये आएगा true. The density of population is the number of person पर स्क्वायर किलोमीटर ऑफ एन एरिया, तो ये भी आएगा true. The natural growth rate of population is the difference between the birth rate and the death rate, ये आएगा फॉल्स। और फिफ्थ है population becomes human capital when there is investment made in industry, agriculture, means of transport. जब population becomes human capital, population human capital कब बनती है? जब उस इंडस्ट्री पे, एग्रीकल्चर पे और मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट पे इन्वेस्टमेंट की जाए। ये बिल्कुल गलत है, ठीक है, फॉल्स आएगा। पॉपुलेशन कब ह्यूमन कैपिटल बनती है? जब इन्वेस्टमेंट किस पे की जाए? ए-, एजुकेशन पे की जाए, शिक्षा पे की जाए, स्वास्थ्य पे की जाए, हेल्थ पे की जाए, ठीक है, या फिर स्किल डेवलपमेंट पे की जाए, तब जो पॉपुलेशन है वो ह्यूमन कैपिटल बनती है। तो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।